Hello everyone, how are you all, welcome to my YouTube channel Edusquadz। और आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने webcam को अलग-अलग तरीके से प्रेजेंट कर सकते हैं, जैसा कि आप अभी साइड में देख पा रहे हैं। तो आपको ये सब चीजें कैसे अचीव करनी है, मैं आपको OBS के थ्रू, अगर आप लाइव स्ट्रीमिंग करते हो या यूट्यूब पे कोई वीडियो बनाते हो या गेमिंग करते हो और वहां पर आप देखते होंगे कि अलग-अलग क्रिएटर्स अलग-अलग टाइप के webcam तरीके से प्रेजेंट करते हैं, वैसे ही आप कैसे कर सकते हो। देखो, तो इसको करने के लिए बहुत ही बेसिक सेटिंग करनी पड़ती है OBS के अंदर और बहुत इजीली अचीव हो जाता है। बट उससे पहले आपको कुछ फाइल्स जो आप स्क्रीन पर देख रहे हो ना, ये दो फाइल, इस टाइप की फाइल बनानी पड़ेगी। और ये कैसे पॉसिबल है, तो ये पॉसिबल है कैनवा की मदद से या फिर आप पावर पॉइंट की मदद से भी इस चीज को कर सकते हो। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा इसको पावर पॉइंट से करते हैं, क्योंकि पावर पॉइंट से बहुत सारी चीजें की जा सकती है और हर किसी के सिस्टम में वो बहुत ईजिली अवेलेबल हो जाता है। तो चलिए मैं आपको पावर पॉइंट पे लेकर चलता हूं, बट उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियोस मैं आपके लिए हमेशा लेकर आता रहूंगा। इसके अलावा अगर आपको लगता है कोई डाउट आता है इस पूरे वीडियो में तो आप मुझे कमेंट कर कर बताइएगा, मैं खुद हर एक कमेंट का इंडिविजुअली रिप्लाई जरूर दूंगा। तो चलिए पावर पॉइंट पर ये दो स्क्रीन कैसे बनानी है समझते हैं। तो देखिए, पावर पॉइंट पर हमको इन दो टाइप की इमेजेस को बनाना है, राइट। इसको बनाने के लिए हम नॉर्मली जब भी पावर पॉइंट ओपन करते हैं तो आपको ये दो डायलॉग बॉक्स मिलते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इन, इन सब चीज़ों को डिलीट कर देते हैं। ओके, नाउ आपको इसका बैकग्राउंड को ब्लैक करना है, राइट क्लिक करिएगा और जस्ट यहाँ पर आप देखेंगे फॉर्मेट बैकग्राउंड का ऑप्शन आता है और यहाँ पे जो पेन ब्रश है इसको डायरेक्टली आप ब्लैक कर दीजिए तो ये ब्लैक हो जाएगा। इसके बाद में आपको जाना है इंसर्ट पर और इंसर्ट से आप किसी भी टाइप के शेप आप यहाँ से ले सकते हैं, राइट। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे कि मुझे Circle वाला शेप लेना है तो मैं एक ही Circle वाला शेप ले लेता हूँ और यहाँ पर इसको, यहाँ पर देखो ना इसकी हाइट और विड्थ इसकी 5 कर लेता हूँ एग्जैक्टली, ताकि कहीं से कहीं किसी भी एंगल से ये हमें छोटा बड़ा ना हो। और इसको आप ऐसे मूवमेंट करेंगे तो आपको देखो दो डायरेक्शन मिल जाएगी, एक ये बीच में सेंटर अलाइनमेंट होना चाहिए और दोनों जगह से सेंटर हो गया। और इसका जो कलर है हम लोग ले लेते हैं पूरा व्हाइट और इसकी जो बॉर्डर का कलर है वो तो ऑलरेडी यहाँ पे ग्रीन शो हो रहा है, पर हम इसको यहाँ पर आप देखेंगे आउटलाइन का कलर भी आप इसको व्हाइट कर दीजिएगा। तो ये दोनों पूरा एक व्हाइट। तो पहली इमेज तो हमारी रेडी हो गई। अब इसको सेव करने के लिए आपको फाइल में जाना है और फाइल में जाने के बाद में आपको करना है सेव। सेव पे आप जैसे जाएंगे तो आप इसको पर्टिकुलर लोकेशन शेयर कर लीजिएगा। मैं इसको अपने डेस्कटॉप पर सेव कर लेता हूँ और यहाँ पर आप देखेंगे तो PPTX से नहीं सेव करना है, आपको जाना है इसको सेव करने के लिए अपने PNG मॉडल पे। तो PNG आपको सर्च करना है, तो आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको डेफिनेटली यहाँ पे PNG ऑप्शन मिल जाएगा। PNG या JPG जो भी आपको यहाँ पे JPG ऑप्शन है और PNG ऑप्शन है, तो PNG से इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और ये यहाँ पर डायरेक्टली फाइल नेम दे देते हैं टेस्टिंग, और ये हो गई हमारी फाइल सेव, राइट। और ये पूछ रहा है जस्ट वन स्लाइड आपको सेव करना है। तो देखिए आपको क्या करना है, राइट क्लिक करना है और डुप्लीकेट स्लाइड कर देना है। इसके बाद में आपको सिर्फ यहाँ पर राइट क्लिक कर कर इसका जो है फॉर्मेट बैकग्राउंड ब्लैक कलर से कर दीजिए इसको व्हाइट, जो सेकंड टाइप की हमको इमेज बनानी है। और बीच में जो हमारा ये सर्कल है इसका कलर आप कर दीजिए ब्लैक। और इसके बाद में यहाँ पर आप लाइन वाले सेक्शन पे जाइएगा तो लाइन पे आप ग्रेडियंट सिलेक्ट करिएगा। और यहाँ पे जैसे आपके लोगों का कलर, अगर जैसे मेरे लोगों का कलर ब्लू है तो मैं इसको यहाँ पर ब्लू, यहाँ पे ग्रेडियंट में यहाँ पे कलर सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो मैं सबसे डार्कर कलर लेता हूँ ब्लू यहाँ पर। इसके बाद में एंड में लेता हूँ सबसे लाइट कलर, थोड़ा सा लाइट कलर, और इसके बीच में थोड़ा सा और डार्क कलर ले लेता हूँ। तो ग्रेडियंट में अलग-अलग तरीके से आप इसको पूरा प्रॉपर तरीके से इसको दिखा पाएंगे, राइट। ये तीनों तरीके के कलर मैंने शेयर कर लिए। अब इसमें जो इसकी, अ, जो ट्रांसपेरेंसी है हम वो बढ़ा देते हैं, और जो इसका विड्थ है, विड्थ भी बढ़ानी है आपको, विड्थ तो आप इसको कर दीजिए जितनी मोटी आप रखना चाहो। तो मैं इसको अराउंड यहाँ पर, अ, इसको कर लेता हूँ एट, मैंने इसको विड्थ को कर लिया है सेवन कर लेता हूँ मैं इसको, विड्थ को, विड्थ को हमने सेवन कर लिया है। इसके अलावा बहुत सारी ऑप्शन है, आप जिसको इस तरीके से भी कुछ देना चाहो या अलग-अलग तरीके से ये ग्रेडियंट यूज वर्क करता है, ठीक है। और इस टाइप से भी आप कोई प्री डिफाइंड ग्रेडियंट यूज़ करना चाहो तो देखो ये प्री डिफाइंड ग्रेडियंट, ग्रेडियंट और अच्छे से वर्क कर रहे हैं, है ना। तो ये हमने सिलेक्ट कर लिया। अब आपको क्या करना है, इस पूरे आइटम को ऐसा सिलेक्ट करना है, राइट क्लिक करना है और सेव एज अ पिक्चर करना है। और आप जैसे इसको सेव एज अ पिक्चर करेंगे डेस्कटॉप पे ये ऑटोमेटिकली सेव हो जाएगी। तो देखिए दो इमेजेस जो मुझे चाहिए थी, पहली ये और दूसरी ये, ये दोनों मैंने बना ली है और इसको मैंने डेस्कटॉप पे सेव करके रखा हुआ था। तो एक मेरी पीएनजी इमेज ये ब्लू वाली ये रही और ये मेन वाली ये रही, ठीक है। तो ये दो इमेज बन गई है, मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए ये दो डिज़ाइन मेरी, जो एक ये पहली थी पीएनजी फाइल और दूसरी ये डिज़ाइन, ये दोनों मेरी रेडी हो चुकी है, बहुत इजीली बन चुकी है। चलिए अब हम चलते हैं OBS पे और OBS पे इस सेटिंग को कैसे करना है ये समझते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या क्रिएट करना है, एक सीन क्रिएट करना है और उस सीन में आपको आपका एक वीडियो कैप्चर डिवाइस ऐड कर लेना है, राइट। मतलब जो आपका कैमरा होगा, जैसा कि मेरा यहाँ पे कैमरा आप देख रहे हैं। अब आपको क्या करना है, आपको राइट क्लिक करना है और यहाँ पर फिल्टर लगाना है और इस फिल्टर में आपको सिलेक्ट करना है इमेज मास्क एंड ब्लेंड। यहाँ पर आप सिलेक्ट करेंगे, ओके करेंगे और यहाँ से सीधे आपको कोई सेटिंग में कोई चेंजेस नहीं करने और आपको सीधे यहाँ से ब्राउज करना है आपका जो फाइल आपने बना के रखी थी। तो देखिए मेरा ये बना हुआ है, तो ये फर्स्ट वाली जो मैंने जिसका बैकग्राउंड ब्लैक है और बीच में व्हाइट है उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और ये ओके कर लेता हूँ, राइट। अब आप यहाँ पर देखेंगे ये आ गया ऐसे करके, मैं इसको कर देता हूँ क्लोज। अब आपको यहाँ पर अपना जो ये वीडियो है इसको बड़ा छोटा करके आप जहाँ पे लगाना चाहते हो, जैसे मैं इतना सेक्शन अपना कवर करना चाहता हूँ, थोड़ा सा और कवर कर लेता हूँ ताकि मैं अपना माइक हैंड गेस्चर भी यहाँ पे शो कर सकूँ। तो देखिए अब मैं पूरा प्रॉपरली आपको प्रॉपर तरीके से explain कर पा रहा हूँ, राइट। तो ये हो गया। अब इसके बाद आपको क्या करना है, तो आपको एक और सीन क्रिएट करना है। मैं यहाँ पे डाल देता हूँ फाइनल सीन, लिख देता हूँ इसका नाम फाइनल webcam, है ना। और उसके बाद में आपको अब यहाँ पर जाना है और यहाँ पे प्लस आइकन पर क्लिक करने के बाद में यहाँ से सिलेक्ट करना है आपको सीन, और सीन सिलेक्ट करने के बाद में जैसे फोर्थ नंबर का जो सीन है मेरा ये सिलेक्ट कर दिया और मैं ओके कर दूंगा। तो यहाँ पर देखिए अब मेरा ये webcam यहाँ पर आ गया है। बट अभी एक और चीज है कि आइट साइड देखो बड़ा खराब सा लग रहा है, बॉर्डर नहीं है। या बॉर्डर लाने के लिए आपको क्या करना है, तो अगेन आपको यहाँ पर प्लस जाना है, इमेज सिलेक्ट करना है, इमेज पे ओके करना है और जो आपने सेकंड इमेज बनाई हुई है जैसे कि ये, इस इमेज को आप ले आइए। अब देखिए ये इमेज मेरे ऊपर कवर कर रही है, मैं इसको स्क्रॉल करके नीचे ले आता हूँ और अब इस वाले सर्कल को मैं छोटा करते जाता हूँ ताकि ये मेरे बैकग्राउंड वाले सर्कल में फिट हो जाए। ये देखिए आप इसको ये शिफ्ट करने की जो प्रोसेस है ना, इसको ना आप ऐसे कीबोर्ड से ऊपर नीचे कर सकते हैं। देखिए अब फाइनली ये मेरा बिल्कुल एक प्रॉपर सिलेक्ट हो गया। अब ये webcam रेडी है। अब इस webcam को आपको यूट्यूब की लाइव स्ट्रीमिंग में यूज़ करना चाहते हैं या फिर आप यूज़ करना चाहते हैं गेमिंग की लाइव स्ट्रीमिंग में, तो आपको क्या करना है, एक नया सीन क्रिएट करना है। अब मैं ये नया सीन क्रिएट करता हूँ, ये फाइनल लाइव सीन क्रिएट कर लेता हूँ मैं। फाइनल लाइव सीन क्रिएट कर दिया। अब इस सीन में सबसे पहले जो मुझे ऐड करना है, तो मैं जिस विंडो को भी कैप्चर करना चाहूँ, जैसे मैं गेम की कोई विंडो है तो मैं उसको कैप्चर कर लेता हूँ। तो अभी मैं फिलहाल एक कोई रैंडम विंडो कैप्चर करके आपको दिखा देता हूँ। तो विंडो कैप्चर में आपको सपोज करना है कि ये मेरे गेम की ही विंडो है, तो यहाँ से मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ प्रेजेंटेशन वाला, ओके। अब ये मेरा प्रेजेंटेशन का एक विंडो है जिसको मेरे को मैंने ले लिया है। यहाँ पे आपकी क्या होगी, यहाँ पे आपकी गेम की स्क्रीन होगी, इसी टाइप का कुछ होगा, राइट। अब यहाँ पर आपको प्लस करना है। अब यहाँ पर आपको अगेन जाना है सीन में और सीन में सिलेक्ट करना है आपका फाइनल webcam वाला, जो जिसपे आपने बॉर्डर लगा दी थी वो वाला सीन आपको कैप्चर करना है। अब आप देखिए ये मेरा क्या webcam यहाँ पर आ गया। अब इस webcam को मुझे कितना बड़ा रखना है, कैसे रखना है, कैसा मूवमेंट करना है, तो मैं अभी इसको हाल फिलहाल यहाँ पर एक छोटा सा बना लेता हूँ, राइट। ये छोटा सा कर लेता हूँ। तो इस तरीके से आप देखेंगे कि अब मैंने ये मेरा webcam इस तरीके से यहाँ पर ऐड हो चुका है, राइट। इसके अलावा अगर आप और कोई शेप लेना चाहते हैं तो आपको मैं अपने पावर पॉइंट पे जाके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आपको जाना है आपके पावर पॉइंट पर, और जैसे मैंने यहाँ पर सर्कल वाला सीन लिया हुआ था, सेम वे में आप शेप्स में जाके यहाँ पर अगर आप स्टार लेना चाहते हो या फिर आप इस टाइप का कुछ लेना चाहते हो तो आप ये ले लीजिए। ये पेंटागन टाइप का कुछ एक है, इसको ले लीजिए।
I hope आपको ये समझ में आ चुका होगा और आप अपनी लाइव स्ट्रीमिंग में इसको बिल्कुल इन्वॉल्व करेंगे और इसी तरीके से अपने स्टूडेंट्स को, अपने व्यूअर्स को बेस्ट क्वालिटी का एक्सपीरियंस देंगे। आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आया और इसको आप आखिरी तक देख रहे हैं तो कमेंट कर जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और कोई भी ऐसी चीज है जो लगता है आपको मुझसे रूबरू होकर कनेक्ट करना है तो एड्यूज अंडरस्कोर आकाश मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है, वहां पर आप उससे डायरेक्टली कम्युनिकेट कर सकते हैं। Thank you so much for watching.